हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? जैसा हमने आपको पहली वीडियोस में वादा किया था, हम आप लोगों को जितनी भी नई जॉब्स आती रहेंगी उनके बारे में आपको गाइड करते रहेंगे और उनके लिए कैसे प्रिपेयर करना है वो वीडियोस भी रेगुलर आ रही है Engineers Wallah पर। तो आज वैसी एक नोटिफिकेशन हम लोग लेकर आए हैं। तो हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड ने कुछ पोस्ट निकाली है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे आज के सेशन में। तो सर बताइए कितनी पोस्ट आई है इसके बारे में?
मैम इसके अंदर टोटल चार डिफरेंट पोस्ट आई है, जैसे सीनियर मैनेजर हुआ, डेप्यूटी मैनेजर हुआ, फिर इसके अंदर एमटी की वैकेंसीज भी आई, मतलब मैनेजमेंट ट्रेनिंग की और जीईटी की, ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग। एमटी की जो वैकेंसी है वो नॉन टेक वालों के लिए, जबकि जो जीईटी की वैकेंसीज है वो अपने टेक्निकल फील्ड से रिलेटेड है। ठीक है, ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की वैकेंसी है। टोटल इसके अंदर जो पोस्ट आई है वो चार पोस्ट आई है, जिसके अंदर जो ब्रांच एलिजिबल है वो इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल, मैकेनिकल की पोस्ट है जो बैकलॉग है, जबकि इलेक्ट्रिकल की जो थ्री यूआर जो पोस्ट है वो जनरल कैंडिडेट, मतलब कि कोई भी कैंडिडेट उसके लिए अप्लाई कर सकता है।
हाँ, तो देखिए अब बड़ा ज़रूरी है कि इसके लिए अप्लाई आपको कब करना है। तो अप्लाई करने के लिए देखिए जो हमारी ओपनिंग डेट है वो हमारी सेवन्थ फरवरी से ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। तो ध्यान रखिएगा कि लास्ट डेट is twenty eight February. तो आप लोग जो भी एलिजिबल है, अभी हम थोड़ा और एलिजिबिलिटी के बारे में डिस्कस करेंगे आगे, तो आप लोग अट्ठाईस टिल मिडनाइट इसे फिल कर सकते हो। ठीक है, चलिए अब हम थोड़ा आगे डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट जो सर हम बात करने वाले हैं वो हम देखेंगे कि
मैम इसमें फोर्थ पेज, हाँ ये रहा, इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है उसके बारे में।
हाँ थोड़ा बहुत हम क्वालिफिकेशन, जी सर
तो इसके लिए जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है आपको इलेक्ट्रिकल के लिए अगर अप्लाई करना है तो बैचलर इन इलेक्ट्रिकल होना चाहिए, मतलब बीटेक हो या बीई कुछ भी हो इलेक्ट्रिकल में होना चाहिए। सेकंड वन, अगर आपको मैकेनिकल में अप्लाई करना है तो बैचलर डिग्री आपकी मैकेनिकल या माइनिंग से होनी चाहिए। तो इसमें मैम एक और इंपॉर्टेंट बात थी जो हमने डिस्कस भी किया था कि इसके अंदर क्या इंपॉर्टेंट बात थी वो आप बताइए जरा इनको।
देखिए इसमें हमारे लिए ये है कि जो हमारे फाइनल ईयर स्टूडेंट्स हैं, जो फाइनल यहाँ पर इस पॉइंट में मेंशन है, देखो ये अगर हम देखें for the post of MT और जीईटी के लिए final year students of above mention qualified degree, वो मतलब जिनका रिजल्ट अभी आने वाला भी है वो लोग भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और बात अगली इंपॉर्टेंट हमारी एज क्राइटेरिया भी सर आ जाता है, क्योंकि कई बार बच्चे कहते हैं कि एज निकल जाएगी या कुछ कहते थे और एज क्राइटेरिया हमें ज़्यादा मिल जाता, तो एज क्राइटेरिया का भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है। आ, वो भी हम यहाँ पर पॉइंट में भी आपको दिखाएंगे। तो जो हमारा फर्स्ट जनवरी 2023 को मिनिमम एज आपकी 18 या 18 प्लस होनी चाहिए और मैक्सिमम एज 28 इन्होंने सर है ना अट्ठाईस ट्वेंटी एट बोल रखी है।
अट्ठाईस दे रखी है, हाँ
हम्म, तो एज क्राइटेरिया हमारा 28 है। इसके आगे हम लोग बात करते हैं अपना नेक्स्ट पॉइंट जो है आ, सर उस पर डिस्कस कीजिए थोड़ा।
जी मैम,
कि इनका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, क्या वेटेज रहेगा सिलेक्शन का।
इनका जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा वो सीबीटी और इंटरव्यू दोनों होंगे। इसमें सीबीटी 70% का वेटेज रखेगा। अगर सीबीटी क्वालिफाई कोई कैंडिडेट करता है उसके बाद उसका इंटरव्यू होगा, उसका वेटेज रहेगा टोटली 30% का। तो इसमें जो 30% का जो वेटेज रहेगा, इसके बाद आपको सिलेक्शन प्रोसेस में ये जो दूसरा क्राइटेरिया नहीं देखना है। दूसरा क्राइटेरिया किसके लिए? ये सीनियर मैनेजर या डेप्यूटी मैनेजर के लिए। हमारा जो क्राइटेरिया है वो ये है कि हमें जीईटी या एमटी इसके लिए देखना है। तो कंप्यूटर बेस्ड जो आपका रेस्पेक्टिव सब्जेक्ट होगा उसका टेस्ट होगा, उसमें 70% वेटेज रहेगा उसका सीबीटी का, जबकि पीआई का जो वेटेज, पर्सनल इंटरव्यू का जो वेटेज रहेगा वो 30% रहेगा। इसके बाद इसमें क्वालिफाइंग मार्क्स की अगर बात करें कि शॉर्ट लिस्टिंग कैसे होगी कैंडिडेट्स की, तो शॉर्ट लिस्टिंग होगी मतलब जनरल या ओबीसी का कोई भी कैंडिडेट होगा उसको 30% मार्क्स लाने हैं, जबकि अगर एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी इन कैटेगरी से कोई भी कैंडिडेट बिलोंग करेगा तो उसको 20% मार्क्स लाने हैं। मैम इसमें एक, एक और भी बात थी इंपॉर्टेंट कि मान लो दो कैंडिडेट के सेम मार्क्स आ गए, तो दो कैंडिडेट के जब सेम मार्क्स आ जाते हैं तो उसके लिए भी इन्होंने एक स्पेशल क्राइटेरिया दिया है कि पहले जो सीबीटी वाला जो कैंडिडेट है जिसके सीबीटी इंटरव्यू के इंटरव्यू के मार्क्स मिलाने के बाद अगर हाईएस्ट मार्क्स आ रहे हैं, दोनों के सेम आ रहे हैं, तो उस केस में क्या करेंगे, जो क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन मार्क्स है उसके परसेंटेज देख लेंगे। अगर वो भी ब्रोकन नहीं होता तो क्या करेंगे, ट्वेल्थ देख लेंगे। अगर ये भी ब्रोकन नहीं होगा तो टेंथ के मार्क्स देख लेंगे। फिर भी अगर नहीं होता तो इन्होंने एक और ऑप्शन दिया कि एज देख लेंगे, जिसकी एज ज्यादा होगी उसके रेस्पेक्ट में बात करेंगे।
ठीक है। और सर एक और पॉइंट था यहाँ पर ऊपर, वो था कि आ, कितने लोगों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, वो पॉइंट यहाँ पर मेंशन था, ये वन रेशो फाइव वाला।
ओके, हाँ
तो इसमें क्या है कि अगर एक ही कैंडिडेट मान लीजिए सेलेक्ट होता है तो उसके लिए मतलब दस लोगों को इंटरव्यू देने के लिए बुलाया जाएगा। वो पॉइंट यहाँ पर लिखा है, in case there is a single vacancy then ten candidates will be short listed for personal interview. लेकिन अगर एक से ज़्यादा है तो उसके लिए जो इंटरव्यू की रेशो रखी जाएगी वो वन रेशो फाइव रखी जाएगी।
जी मैम,
जी सर, है ना। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे और ऑलरेडी मैंने फॉर्म भरने की हमने डेट डिस्कस कर ली है, आपसे एज भी डिस्कस कर लिया है और क्या क्या हमारा परसेंटेज रहेगा, मतलब कितना सीबीटी का परसेंटेज है, कितना प, आपका पर्सनल इंटरव्यू का रहेगा, वो भी ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं।
जी मैम।
नेक्स्ट सर कोई इंपॉर्टेंट चीज़?
मैम इसमें एक और इम्पोर्टेंट है कि अगर ये इसका जो ट्रेनिंग पीरियड है वो वन ईयर का होगा। अगर ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद आपको कौन सी पोस्ट मिलेगी, उसके बाद आपको मिलेगी assistant manager at E one grade. ये लिखा हुआ clearly, assistant manager at E one grade की पोस्ट मिलेगी। उसके अंदर जो सैलरी रहेगी आपकी मिनिमम फोर्टी थाउजेंड, आपको ड्यूरिंग ट्रेनिंग भी आपको फोर्टी थाउजेंड मिलेंगे, और ये जो वेरी करेगी फोर्टी थाउजेंड से लेके वन लाख फोर्टी थाउजेंड तक वेरी करती है। इसके बाद मैम और कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरे हिसाब से तो इसमें है नहीं है।
हाँ, जितनी चीज़ें होनी चाहिए हमने वो कवर कर दी है
सीबीटी जी मैम देखते हैं कुछ और बच गया तो इसमें इम्पोर्टेंट। मेडिकल, मेडिकल फिटनेस वगैरह ये अब, हाँ एप्लीकेशन फीस पर।
एप्लीकेशन फ़ीस पर बात कर। तो एप्लीकेशन फ़ीस देखो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है सिक्सटीन पॉइंट में कि आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो है वो पे करने होंगे, तो ये एप्लीकेशन फ़ीस है। तो आई थिंक ये लास्ट ही था सर जो हमने इंपॉर्टेंट डिस्कस करना था, है ना।
जी मैम।
बाकी अप्लाई कैसे करना है वो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे और वहाँ पर आपको वे वो एप्लीकेशन मतलब कैसे अप्लाई करना है उसका आइडिया लग जाएगा। नहीं मिलता है आपको कुछ तो आप अगर डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताना, अगर फिर भी कोई डाउट रहता है, ठीक है। तो आई होप हम सब चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं, सैलरी से लेकर फॉर्म जो आपको भरना है, क्या क्या वेटेज रहेगा, वो सब हमने आपके साथ डिस्कस किया है। ऐसी जितनी और भी नोटिफिकेशंस आती रहेंगी हम लोग आपके साथ वो टाइम टू टाइम बताते रहेंगे, पर आपको अपनी तैयारी कंटिन्यू रखनी है क्योंकि पेपर तो आते ही रहते हैं सर, है ना। हाँ
एग्जाम्स नोट, एग्जाम नोटिफिकेशन तो निकलते रहेंगे, एक पोस्ट, दो पोस्ट, चार पोस्ट, आपको पोस्ट नहीं देखनी है कि पोस्ट कितनी है, आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि आपको सिर्फ एग्जाम के लिए फाइट करना है, उसके लिए मेहनत करते रहो, सिलेक्शन हो जाएगा आपका फॉर श्योर। आप सिलेबस लो और उसके अकॉर्डिंग उसकी तैयारी करते रहो। क्यों सर, क्यों मैम, कर दें एंड सेशन आज का?
हाँ एंड करते हैं आज
चलो, thank you, thank you all for watching this.
और मिलेंगे ऐसे ही अपने आने वाली और वीडियोस में। Thank you everyone.